तो चलिए देखते हैं निम्बू के अचार को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए यहाँ पर जो मैं आपको अचार दिखा रही हूँ यह मैंने लास्ट यर डाला था आप देख सकते हैं यह अचार बिल्कुल भी खराब नहीं हुआ है एक्शली यह अचार जितना मिच्योर होता जाता है इसका टेस्ट इतना ही बढ़ता जाता है इसलिए यह अचार सालों साल खराब नहीं होता है अगर आपको अचार का यह कलर पसंद नहीं है तो आप इसमें काला नमक ना डालें काला नमक ऑप्शनल है आप चाहे तो डालें अदरवाइस आप इसको स्किप भी कर सकते हैं यह अचार खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी है आप इसको अपनी मर्जी के उनसार पीस में भी काट सकते हैं और स्टफ करके भी बना सकते हैं दोनों तरह से यह अचार बहुत टेस्टी बनता है तो आईए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की जरूरत है निम्बू का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो निम्बू लिये हैं अचार बनाने के लिए हमें पतले छिलके वाला निम्बू चाहिए होता है तो जब भी आप निम्बू खरीदें तो इस बात का ध्यान रखें कि निम्बू का छिलका पतला हो इसके इलावा हमें चाहिए चीनी, नमक, मोटी हुई काली मिर्च, अजवायन, लॉंग, मोटी इलाइची, मगज, काला नमक, देगी मिर्ची और लाल मिर्ची देगी मिर्च कलर के लिए होती है और लाल मिर्च तीखे के लिए सबसे पहले हम मोटी इलाइची, लॉंग और मगज, इन सब को दरदरा पीस लेंगे इन सब मसालों की मेजर्मेंट मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं मोटी इलाइची को छील कर उसके डाले निकाल कर उसको पीसेंगे अब बरतन में इन सब मसालों को मिक्स कर लेते हैं चीनी, नमक, अजवाइन, काला नमक, काली मिर्च, लॉंग, इलाइची और मगज को हमने पीस लिया था वो भी इसमें डाल देंगे तीखी लाल मिर्च और देगी लाल मिर्च अब इनको मिक्स कर लेते हैं नम्बू के अचार में बनने के लिए हमारा मसाला तयार हो गया है अब नम्बू को काट लेते हैं एक नम्बू उठाएंगे इसको सेंटर में से ऐसे प्रॉस का निशान लगाते हुए कट करेंगे ऐसे ये नीचे से जुड़ा हुआ रहना चाहिए सारे नम्बू हम इसी तरह से काट लेंगे आप चाहें तो इसको ऐसे सिंपल चार टुक्णों में काट कर भी बना सकते हैं आपको इसमें से जो भी मैथड पसंद आए आप उसके अपड़ी निम्बू का अचार बना सकते हो बाकी के निम्बू भी मैं इसी तरह से काट के तयार कर लेती हूं नेम्बु मैंने काटके तयार कर लिए है अब इसमें मसाला भर देते हैं एक स्पून की हेल्प से या फिर हाथ से ही इसमें मसाला भरते जाएंगे ऐसे जितना में इसमें आ जाता है और इसको साइड में रखते जाएंगे अचार डालते समय आपके हाथ बिल्कुल ड्राइव होने चाहिए नहीं तो आपका अचार ज्यादा टाइम तक नहीं चलेगा और जिस भी बरतन में आप बना रही हो वो भी एकदम ड्राइव होना चाहिए सारे नीम्वों में इसी तरह से मसाला भर लेते हैं सारे नीम्वों में मैंने अच्छे से मसाला भर दिया है इसमें काला नमक ऑप्शनल है आप चाहें तो ना डाले अगर आपको नीम्व का अचार लाल कलर में पसंद है तो आप इसमें काला नमक ना डाले क्योंकि काला नमक डालने से उसका रंग थोड़ा काला हो जाता है तो अगर आप चाहते हैं कि उसका रंग लाल रहे तो आप उसमें काला नमक ना डालें लेकिन काला नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है अब इसको एक ग्लास जार में भरके बाकी जो मसाला बचा है वो इसके उपर डाल दें और इसको दूप में 8-10 दिन के लिए रखें का अचार ठाने के लिए तयार हो जाएगा जैसे जैसे यह मिच्योर होगा वैसे वैसे ही इसका टेस्ट जादा अच्छा आएगा इसको एक ऐसे जार में बखें बाकी का जो मसाला बचा है तो इसके उपर डाल देंगे इसमें आपको ऑईल बिल्कुल भी नहीं डालना है यह अचार बिना ऑईल के भी सालो साल चलता है अब इसको धपकन से या फिर मलमल के कपड़े से कवर करके ढूप में आट से दस दिन के लिए रखतें आपका अचार तयार हो जाएगा तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी यह रस्पी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले थैंक यू